हाय फ्रेंड्स, तो मैं By Pankaj Vishwakarma एक बार बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप लोगों का अपने YouTube channel Quality Management System पे। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों की डिमांड थी कि मैं आप लोगों को IATF का सेशन टीच करूं और उसके बारे में अवेयरनेस एक ट्रेनिंग प्रोग्राम बनाऊं और आप लोगों के समक्ष लेके आऊं। तो दोस्तों, मैंने आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा IATF का ट्रेनिंग प्रोग्राम सेशन प्लान किया है और चलिए आज हम जानेंगे इस प्रोग्राम में कि IATF क्या होता है और इसमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं। तो दोस्तों, आज मेरे इस सेशन में, ये सेशन हाँ बहुत थोड़ी लंबा ज़रूर खींचेगा, लंबा जाएगा, लेकिन मैं एक चीज़ आप लोगों को बता दूं, यदि आप लोग ये सेशन पूरा देखते हो तो IATF के बारे में जो भी आप लोगों के मन में, दिमाग में जो भी कंसेप्शंस बना होगा, जो भी कोई डाउट्स होगा, डेफिनेटली वो क्लियर हो जाएगा। और इन फ्यूचर कभी भी IATF के बारे में यदि कोई बात करेगा तो डेफिनेटली आप ये चीज़ें ध्यान रखोगे। और हाँ, यदि आप लोगों ने ये सेशन पूरा देखा तो ज़रूर IATF की सारी चीज़ें, सारे डाउट्स आपके आज क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों, मैं एक ही रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि IATF का मेरे सेशन जो है आप पूरा देखें। ये आज अभी मैं फर्स्ट पार्ट बनाया है, फर्स्ट पार्ट लेके आया हूँ। इसमें अभी बेसिक आपको अवेयरनेस दूंगा IATF के बारे में कि IATF की हिस्ट्री क्या है, IATF कैसे आया, पहले कौन-कौन से Standard फॉलो होते थे और IATF हमारा क्यों लाना पड़ा और उसकी हिस्ट्री क्या रही, उसका गोल क्या है और इसके कॉपीराइट्स वगैरह किसको किसको हैं। एंड हाँ, जो मेरा नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें मैं डिस्कस करूंगा कि हमारे 0 से 10 क्लॉजेस के बीच में कौन-कौन से क्लॉज है और उनकी रिक्वायरमेंट और जो भी चीज़ें उनमें आती है, जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों चलिए जानते हैं IATF जो है वो फुल फॉर्म क्या है IATF का। सबसे पहली बात तो यही आती है, जब भी आप कहीं जाते हो, किसी ट्रेनिंग सेशन में जाते हो, तो आपसे पूछा जाता है कि IATF का फुल फॉर्म क्या है। तो दोस्तों IATF full form है InternationalAutomotiveTaskForce। हाँ जी दोस्तों, IATF जो है Automotive QualityManagementSystem का एक Standard है जो कि IATF 16949 के नाम से जाना जाता है। IATF Quality Management System requirements for automotive productions and relevant service part organisation. इसमें जो है IATF में Quality Management System requirements हैं जो कि automotive production and relevant services और ऑर्गेनाइजेशंस में लागू होती हैं। इसका फर्स्ट एडिशन जो है वो अक्टूबर 2016 में रिलीज किया गया है, जो कि हमारा ISO TS के बाद में आया है। ये हमारा फर्स्ट एडिशन है अभी, जो कि अक्टूबर 2016 में रिलीज हुआ है। तो दोस्तों IATF के जितने भी कॉपीराइट्स हैं वो सारे IATF ने अपने पास ही ले रखे हैं और इसकी कुछ कॉपीराइट्स, इसके बहुत सारे रूल्स हैं जो कि मैं आज आपको बताऊंगा।
This automotive quality management system standard known as IATF 16949 is copyright protected by member of InternationalAutomotiveTaskForce. ये हमारा जो AutomotiveQualityManagementSystem है ये IATF 16949 के नाम से जाना जाता है और इसके जो भी कॉपीराइट्स हैं वो IATF के मेंबरों के द्वारा प्रोटेक्टेड है IATF पूरी तरह से। Then the title of the Automotive QMS Standard IATF 16949 is registered trademark of the IATF. तो जो IATF 16949 है ये एक रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क है। हम ये Automotive QMS Standard को IATF 16949 के नाम से जानते हैं, जो कि हमारा एक रजिस्टर्ड पंजीकृत ट्रेडमार्क है। Except as a permitted under the applicable laws of the user country, neither this automotive quality management system standard nor any extract form it may be produced, stored in a retrieval system or transmitted in any form or by any means. IATF की अनुमति के बिना ना तो इसको दोबारा प्रिंट किया जा सकता है और ना ही कहीं भी स्टोर किया जा सकता है और ना किसी भी माध्यम से और ना ही किसी तरीके से इसको किसी को भी भेजा जा सकता है, चाहे वो electronic photocopy, recording, otherwise without prior written permission, जैसे कि फोटोकॉपी, रिकॉर्डिंग या किसी भी माध्यम से, जब तक कि आपके पास में IATF से कोई लिखित आदेश ना हो। तो दोस्तों इसका कंक्लूजन यही है कि हम इस Standard को किसी भी माध्यम से ना तो इसको फोटोकॉपी कर सकते हैं और ना ही इसको किसी भी लैंग्वेज में दोबारा प्रिंट करवा सकते हैं, ना ही इसका प्रकाशित कर सकते हैं किसी भी दूसरी लैंग्वेज में, और ना ही इसको हम फोटोकॉपी कर सकते हैं, ना ही इसको मेल कर सकते हैं, ना किसी भी माध्यम से, जब तक कि आपके पास में IATF से कोई लिखित आदेश ना हो, आपके पास में कोई परमिशन ना हो। Reproduction may be subjected to royalty payments और licensing agreement and violators are subjected to legal prosecutions. तो रिप्रोडक्शन जो है, जो भी संस्था इसको दोबारा प्रिंट करती है उसको IATF से रॉयल्टी देनी पड़ती है और इसको उसके पास समझौता होता है। यदि कोई भी इसके बिना आदेश के बिना दोबारा प्रिंट करता है तो इसको माना जाता है और उस पर सरकारी कार्रवाई की जा सकती है। तो दोस्तों यदि कोई भी IATF के Standard को कहीं भी रीप्रिंट कर देता है बिना IATF के आदेश के, तो उसको एक क्या माना जाता है, गैर प्रशासनिक माना जाता है और इस पर प्रशासनिक कार्रवाई की जाती है, एक हो सकती है। Requested for permission to reproduce and translate any part of this automotive QMS standard should be addressed to one of the following nations automotive trade associations are below.
तो यदि इस Standard को किसी भी माध्यम से या तो मान लो रिप्रोड्यूस करना है या ट्रांसलेट करना है, तो IATF क्या करता है, उसके जो मेंबर्स हैं नेशनल AutomotiveTaskForce के एसोसिएट्स मेंबर्स हैं, IATF उनमें से किसी एक मेंबर से आग्रह करता है या उनको आदेश देता है कि वो इसको ट्रांसलेट करें या रिप्रोड्यूस करें। ये मेंबर्स कुछ इस प्रकार से हैं। AIAG Automotive Industries Action Group USA में, BDA Brabender Automobile Industries EV of Germans, SMMT Society of Motor Manufacturers and Traders Limited UK, ANFIA association Italy में, तो FIEV France में, SIAM India में, इंडिया ऑटोमोटिव एसोसिएशन। तो ये बेसिक जो है IATF की सपोर्टिंग बॉडीज़ हैं। तो यदि IATF को अपनी Standard को कहीं भी किसी भी देश में यदि उसको रिप्रोड्यूस करना है या रिप्रिंट करना है, किसी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करवाना है, तो इनको आदेश देता है और इनकी हेल्प लेके करवाता है। तो चलिए दोस्तों, अब जानते हैं कि ऑटोमोटिव Standard जो फॉरवर्ड कैसे हुआ है। तो this AutomotiveQualityManagementSystemStandards herein referred to as a Automotive QMS Standard और IATF 16949 along with applicable automotive customer specific requirement। तो ये AutomotiveQualityManagementSystemStandard है, इसमें Automotive QMS Standard या IATF के साथ लागू ऑटोमोटिव स्पेसिफिक विशिष्ट आवश्यकताओं के रूप में संदर्भित किया गया है। तो बेसिक इसमें हमारे IATF 16949 में कस्टमर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स को जोड़ दिया गया है। ISO 9001 2015 requirements and ISO 9000 and 2015 defines are fundamental quality management system requirements for automotive productions and relevant services parts organization. तो ISO 2000, ISO 9001 2015 requirements and ISO 9000 2015 defines the fundamental of the quality management system. ये क्वालिटी के फंडामेंटल सिस्टम्स को डिफाइन करता है जो कि automotive productions and relevant services part of the organisations में एप्लीकेबल होते हैं। This AutomotiveQualityManagementSystemStandards can not be considered as a stand alone QMS standard, but has to be comprehended as a supplement to and used in conjunction with ISO 9001 2015. 9001 2015 is published as a separate ISO standard. तो ISO 9001 2015 अब अकेले मार्केट की बढ़ती हुई क्वालिटी की ज़रूरतों को पूरा नहीं कर सकता था, इसीलिए अब इसको मार्केट में अकेले Quality Management System Standard के रूप में टिके रहना मुश्किल था। इसीलिए इसको एक सहयोगी के रूप में रखा गया और जो कि ISO 9001 2015 की ज़रूरतों को पूरा करे और इसे एक अलग से नए Standard के रूप में प्रकाशित कर दिया गया।
Then इसके बाद IATF 16949 2016 first edition आया, जो कि represent an innovative documents given the strong orientation to the customer with conclusion of a number of consolidate previous customer specific requirement. तो दोस्तों इसके बाद में IATF 16949 2016 का प्रथम संस्करण आया। यह एक अभिनव दस्तावेज का प्रतिनिधित्व करता था जो कि ग्राहक को मजबूत उन्मुखता प्रदान करता था, जिसमें कई समेकित पिछलाकृत विशिष्ट आवश्यकताओं को शामिल किया गया था, जिसमें कि बहुत ही ज़्यादा कस्टमर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट पे ध्यान दिया गया था। कस्टमर की जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो इसमें सारी डाली गई और उनको ध्यान में रखते हुए IATF 16949 first edition लाया गया। तो दोस्तों annex annexure B provide the guidance to implement the IATF 16949 requirements. Annexure B जो है वो IATF की जो रिक्वायरमेंट्स हैं उसके लिए गाइडेंस प्रोवाइड करता है कि कैसे हमें इंप्लीमेंट करना है, जब तक कि कोई कस्टमर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट ना दी गई हो। क्योंकि जब कस्टमर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है तो हमको उसको उसी के अकॉर्डिंग टैकल करना है, और यदि कोई रिक्वायरमेंट्स ऐसी है कि जो कस्टमर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट नहीं है, जो कि Standard में दी गई दी गई है, उसको हमें एनेक्सर बी में उसके लिए गाइडलाइन प्रोवाइड की गई है कि हमें कैसे करना है। चलिए दोस्तों जानते हैं कि ISO TS 16949 IATF की हिस्ट्री क्या है, कैसे कैसे आया। तो दोस्तों ISO TS 16949 का पहला एडिशन जो आया, originally created in 1999 by the InternationalAutomotiveTaskForce, और उसका एम क्या था कि harmonising of the different assessments and certification system world wise in the supply chain of the automotive sector. तो ऑटोमोटिव सेक्टर में जो भी सर्टिफिकेशन सिस्टम होता है उसको हार्मोनाइजिंग करना और उसको एक कर देना, जिससे कि हमारा जो ऑटोमोटिव सेक्टर है वो अलग ही ऊंचाइयों पे चला जाए और सारे जो सर्टिफिकेशन सिस्टम है वो एक हो जाए और बहुत ही अच्छा सिस्टम बन जाए, जिससे कि कहीं पे भी कोई इशू क्रिएट ना हो। इसके बाद में ISO TS का 16949 का सेकंड जो संस्करण आया, सेकंड जब एडिशन आया वो 2002 में आया। इसके बाद में इसमें सुधार होते चले गए और इसमें और भी सुधारों की ज़रूरत पड़ी, तो इसके बाद नया एडिशन लाया गया जो कि 2009 में आया। Then इसके बाद में डायरेक्ट फिर IATF आया, IATF 16949 2016 में फर्स्ट एडिशन। तो फ्रेंड्स आपने कई बार देखा होगा कि ISO TS, यहाँ पे ISO and TS जो लिखा हुआ होता है, तो लोग कई बार आपसे पूछते हैं कि ISO का मीनिंग क्या है, TS का मीनिंग क्या है। तो हम कुछ और ही डिफिनीशंस बताते हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। ISO, what is the reason to using the TS word? क्या रीजन होता है टीएस वर्ड यूज करने का? कई लोग बताते हैं नहीं कि टेक्निकल स्पेसिफिकेशन है, ऐसा कोई भी मीनिंग नहीं है। चलिए मैं आज आपको बताता हूं। जब भी ISO 9001, जब भी कोई नई रिक्वायरमेंट ऐड होती है तो उसके लिए जितने भी ISO के मेंबर्स होते हैं तो जो भी रिक्वायरमेंट्स है उसके लिए वोटिंग होती है। तो यदि जो वोटिंग के परसेंटेज हैं वो लेस देन 70% है तो वो रिक्वायरमेंट जो आपकी आएगी वो ISO में आ जाएगी, और यदि वोटिंग के परसेंटेज उस रिक्वायरमेंट के लिए मोर देन 70% हैं तो आपकी वो रिक्वायरमेंट टीएस में चली जाती है। ये डिफरेंस है ISO एंड टीएस में। और friends, my dear friends, basic requirements जो है ISO TS की एंड IATF की, वो अभी भी ISO 9001 में बेसिक रिक्वायरमेंट्स दी गई हैं सारी। Then friends, ISO TS 16949 along with the supporting technical publications development by the original equipments manufacturers, here in the referred as a OEMs and the National Automotive Trade Association, introduced as a common set of the techniques and method for the common products and process development for automotive manufacturer manufacturing world wide. तो इसका बेसिक रिक्वायरमेंट यही है कि सारी चीज़ों को जो वर्ल्ड वाइड जितनी भी रिक्वायरमेंट है ऑटोमोटिव सेक्टर ट्रेड एसोसिएशन की, उसको वर्ल्ड वाइड एक करना और उनको सपोर्ट करना। In a preparation in a preparation for migration of ISO TS 169 2009 third edition to this automotive QMS standard IATF 16949, feedback was solicited from the certification bodies, auditors, suppliers and OEMs to create IATF 16949 2016 first edition, which cancelled and replaced ISO TS 16949 2009. तो जब ISO TS 16949 third edition को IATF में बदलने की तैयारी चल रही थी तो उस समय जो भी certification bodies, auditor, suppliers and OEMs company थे, उनके सुझाव मांगे गए कि IATF 16949 2016 first edition को लाने के लिए, जो कि आई ए टी, जो कि ISO TS 16949 third edition को रद्द करता है। दोस्तों, the IATF maintains strong cooperation with the ISO by continuing liaisoning committee, Status ensuring continued alignment with the ISO 9001। तो IATF जो है मेंटेन स्ट्रॉन्ग कोऑपरेशन है जो ISO के साथ में है और इसकी लिसनिंग कमेटी की स्टेटस के हिसाब से, और इसमें बहुत ही स्ट्रॉन्ग कोऑपरेशन है ISO 9001 के साथ में। तो दोस्तों अब आगे बढ़ते हुए चलिए जानते हैं कि हमारे IATF 16949 2016 का गोल क्या है। जैसे कि हमारे Standard आया है तो इसके गोल्स क्या-क्या हैं। तो friends, the goal of this Automotive QMS Standard is the development of quality management system that provides for continual improvement, emphasis defect preventions and reduction of variation and waste in the supply chain. तो हमारे IATF 16949 2016 के क्या-क्या गोल्स हैं? कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट करना, डिफेक्ट प्रिवेंशन करना and reduction of variation and waste. तो ये हमारे तीन बेसिक जो हैं ये IATF के गोल हैं। फ्रेंड्स, अब हम जानेंगे कि IATF के डायरेक्ट सब्सक्राइब्ड कस्टमर कौन-कौन से हैं। जैसे कि आप लोग जब किसी भी पार्टी से, किसी बॉडी से अपने कंपनी का सर्टिफिकेशन कराते हैं तो आप डायरेक्ट IATF के सब्सक्राइब कस्टमर नहीं होते हैं, आप उस एजेंसी या उस बॉडी के थ्रू अपने कंपनी का सर्टिफिकेशन करवाते हैं। बट मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ कि IATF के डायरेक्ट सब्सक्राइब्ड कस्टमर कौन से हैं जिन्होंने IATF से डायरेक्ट सब्सक्रिप्शन ले रखा है। चलिए जानते हैं। जिसमें पहला है फोर्ड, सेकंड है GM General Motors, Daimler, Chrysler, Fiat, Peugeot, Volkswagen, BMW, Renault and Land Rover. ये IATF के डायरेक्ट सब्सक्राइब कस्टमर में से हैं। तो इन फ्यूचर यदि आपसे कोई पूछता है कि IATF के डायरेक्ट सब्सक्राइब कस्टमर कौन से हैं, तो IATF के ये 10 डायरेक्ट सब्सक्राइब कस्टमर हैं। एंड फ्रेंड्स, आप लोगों को हमेशा एक क्वेरी रहती होगी कि जैसे आप लोगों के यहाँ पे सर्टिफिकेशन बॉडीज आती हैं तो उनका सर्टिफिकेशन कौन करता है, वो कहाँ से सर्टिफाइड होती हैं, या कि पूरे इंडिया में, पूरे देश में कितनी सर्टिफिकेशन बॉडीज़ हैं। तो दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए आज एक डिटेल्स लेके आया हूँ और मैंने अपने इस वीडियो में मेंशन किया है। हमारे पूरे इंडिया में जो कि अभी IATF का सर्टिफिकेशन देती हैं वो टोटल 39 सर्टिफिकेशन बॉडीज़ हैं जो कि IATF का सर्टिफिकेशन देती हैं। डिटेल्स मैंने यहाँ पे दी, दे रखी है सारी, मैं एक एक पढ़ के तो बता नहीं पाऊँगा अभी आपको।
इनको, इन सर्टिफिकेशन बॉडीज को NABCB, national accreditation board of certification bodies जो है वो सर्टिफाइड करता है। और हाँ, जब भी आप IATF का सर्टिफिकेट देखते हो तो उसमें ये लोगो आपका मिलता है। इसका मतलब है कि वो बॉडीज जो आपको सर्टिफाइड कर रही है वो इससे सर्टिफाइड है, उसने इसको सर्टिफाइड किया हुआ है। ये सारी जो है सर्टिफिकेशन बॉडी की लिस्ट है। इसके बारे में यदि कोई आप मेरे से ज़्यादा जानकारी चाहें तो आप कमेंट में सेक्शन में जाके मेरे को बता सकते हैं, यदि आप कोई और जानकारी चाहते हैं। और दोस्तों, यदि जो भी अभी मैं आपको प्रेजेंट कर रहा हूँ, जो भी अवेयरनेस दे रहा हूँ, इसमें यदि आपको कोई डाउट लगता है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके बता सकते हैं। यदि कोई डाउट है या आप मेरे को व्हाट्सएप के थ्रू बता सकते हैं या मेल कर सकते हैं मेरे को। कोई यदि कोई क्वेरी है तो मैं आपकी क्वेरी उसमें क्लियर कर दूंगा। और हाँ, ये सेशन थोड़ी लंबा ज़रूर है, लेकिन IATF क्या करें, तीन दिन की ट्रेनिंग होती है, जनरल अवेयरनेस ट्रेनिंग, बट मैं तो मानता हूँ कि तीन दिन की ट्रेनिंग भी कम होती है। तो पॉसिबल नहीं है कि मैं एक घंटे के वीडियो में, आधा घंटे के वीडियो में पूरी IATF की पूरी अवेयरनेस ट्रेनिंग दे पाऊँ, इसीलिए मैं डिटेल में बताऊंगा। बट हाँ, बशर्ते क्या है कि वीडियो थोड़ी लेंदी रहेगा, थोड़ी बड़ा रहेगा। तो यदि आपको अच्छे से समझना है IATF के बारे में तो आपको ये देखना पड़ेगा और पूरा देखना पड़ेगा, तब जाके आप IATF के बारे में अच्छे से समझ पाओगे और अवेयर हो पाओगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जानते हैं कि IATF का जो चेंज हुआ ISO TS 16949 से और IATF में आया तो क्या-क्या बदलाव हुए। यदि हम क्लॉजेस की बात करें तो जीरो क्लॉज सेम है, Introduction था ISO में, इसमें भी Introduction है। पहले क्लॉज में Scope था, इसमें भी Scope है। सेकंड क्लॉज Normative reference था, इसमें भी सेकंड क्लॉज Normative reference है। Third clause term and definition था, इसमें भी third clause term and definition है। Fourth clause quality management system था, इसमें इसमें अब यहाँ पे चेंज आया। फोर्थ क्लॉज में Quality Management System की जगह में कंटेक्स्ट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशंस आ गया IATF में। फिफ्थ क्लॉज था ISO TS में मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब इसमें फिफ्थ क्लॉज में दो क्लॉज लगा दिए, लीडरशिप एंड प्लानिंग। ISO में था रिसोर्स मैनेजमेंट सिक्स क्लॉज, इसमें क्या डाल दिया, सपोर्ट। सेवंथ क्लॉज था प्रोडक्ट रियलाइजेशन, IATF में क्या कर दिया, उसको ऑपरेशन कर दिया। तो टीएस में आठवां क्लॉज था measurement system analysis and improvement, जिसको IATF में दो भागों में बांट दिया, नाइन एंड टेंथ में। नाइन्थ क्या कर दिया, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन, एंड टेंथ कर दिया इंप्रूवमेंट। तो दोस्तों ये बेसिक डिफरेंस है ISO एंड IATF में जो कि चेंजेस हुए हैं।
जो कि फोर्थ क्लॉज से स्टार्ट होते हैं। तीन ऊपर के जो क्लॉज हैं वो सेम है। तो चलिए अब जानते हैं कि कुछ सम वर्बल इंपॉर्टेंस वर्ब्स हैं जो कि आप लोगों को जानना चाहिए क्लॉजेज स्टार्ट करने से पहले। इससे पहले कि हम अवेयरनेस ट्रेनिंग स्टार्ट करें क्लॉज वाइज, इसके पहले कुछ छोटे छोटे जो नोट्स हैं, जो वर्ब्स हैं, उनको हम आज जान लेते हैं। IATF में कुछ इंपॉर्टेंट्स यूज होती हैं टर्म्स, जैसे कि सेल रिक्वायरमेंट्स। सेल का मतलब है क्या होता है, सेल क्या इंडिकेट करता है? Shall indicates mandatory requirements. Shall IATF में यदि कहीं भी सेल का वर्ड आ गया, इसका मतलब ये है कि वो रिक्वायरमेंट्स आपकी मैंडेटरी है, वो आपको करना ही करना है। उसके बिना यदि आप सर्टिफिकेशन करवाते हो तो आपकी एनसी पक्की है। Then एक रिक्वायरमेंट है शुड. शुड क्या इंडिकेट करता है कि ये इंडिकेट्स रिकमेंडेशन। IATF इसके लिए रिकमेंड करता है कि ये होना चाहिए, ठीक है। फिर आता है मे। मे क्या इंडिकेट करता है? इंडिकेट्स परमिशन, अनुमति का संकेत देता है, ये आज्ञा पाना। मे में क्या रहता है कि मे भी आपको ये करना भी है और आपके ऊपर है, आप कर भी सकते हो और नहीं भी कर सकते हो। Can, can indicates responsibility और ए कैपेबिलिटी, एक संभावना दर्शाता है कि आप करने के लिए वो कैपेबल हो कि नहीं हो, यदि आप हो तो आप कर सकते हो। Then एक आता है नोट्स। IATF की Standard जब आप देखोगे आगे चल के तो उसमें एक नीचे नोट्स दिया रहता है। तो नोट्स में क्या रहता है? Information mark as a notes in notes is for guidance in the understanding और clarifying the associated requirements. Notes में गाइडेंस देता है कि यदि कोई एक रिक्वायरमेंट्स है तो हमको उसको कैसे फुलफिल करना है, कैसे मीट करना है। दोस्तों आगे चलने से पहले देखते हैं कि पूरे IATF में, मैं इसमें आईओसी की बात नहीं कर रहा हूं, मैं केवल IATF की बात कर रहा हूं। IATF में यदि हम टोटल देखें तो कौन-कौन सी रिक्वायरमेंट्स होती हैं? सेल की रिक्वायरमेंट्स होती है, शुड की रिक्वायरमेंट्स होती है, कैन और मे की एंड नोट्स दिए रहते हैं। यदि हम सेल सेल की देखें तो यहाँ पे मैंने क्लॉज वाइज दे रखा है वैसे, बट यदि मैं टोटल रिक्वायरमेंट्स की बात करूँ तो सेल की रिक्वायरमेंट्स अकेले IATF में दो सौ बयासी रिक्वायरमेंट्स हैं, शुड की पंद्रह रिक्वायरमेंट्स हैं एंड can की एट रिक्वायरमेंट्स हैं एंड मे की ट्वेंटी सिक्स रिक्वायरमेंट्स हैं, जबकि टोटल नोट्स दो दिए गए हैं IATF में ट्वेंटी नाइन नोट्स टोटल दिए गए हैं। तो दोस्तों I think कि अभी तक आपको मेरा ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा।
और हाँ, आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होगा। और आपने अभी तक, ये मेरा मानना है कि अभी तक ऐसा informative video I think YouTube में तो नहीं देखा होगा, जितने की इंफॉर्मेशंस मैंने अपने ये अभी तक हिस्ट्री में दी है IATF के, जो कि मैंने आपको बताया है। ये बेसिक रिक्वायरमेंट्स के बारे में जो कि मैंने अभी बताया है। IATF से मैंने पूरा लेके निचोड़ के ये पूरा अपने पीपीटी में डाला और आप लोगों के लिए स्पेशल लेके आया हूँ। ये फ्री अवेयरनेस चैनल है आप लोगों के लिए। यदि कहीं भी इसमें आप कोई क्वेरी है, कुछ आपको लगता है कि अभी आप कुछ मिसिंग हो रहा है, कुछ आप और जानना चाहते हैं, तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके बता सकते हैं। और हाँ दो, दोस्तों, आगे चलने से पहले चलिए हम जानते हैं कि अब IATF में कितने क्लॉज होते हैं और कौन-कौन से क्लॉज होते हैं और उसको PDCA cycle में कैसे पढ़ना है और कैसे ध्यान रखना है। तो चलिए जानते हैं all clauses of the IATF 16949। तो दोस्तों, जो IATF का पहला क्लॉज होता है वो क्या है? जीरो क्लॉज, जो कि है जर्नल Introduction. फर्स्ट क्लॉज है Scope, सेकंड क्लॉज है Normative reference, थर्ड क्लॉज है Terms and definitions, तो फोर्थ क्लॉज है context of the organisation, fifth clause है लीडरशिप, सिक्स्थ क्लॉज है प्लानिंग, सेवंथ क्लॉज है सपोर्ट, एट्थ क्लॉज है ऑपरेशन, नाइन्थ क्लॉज है performance evaluation and tenth clause है इंप्रूवमेंट। तो फ्रेंड्स, यदि हम ऊपर से zero, first, second and third की बात करें तो ये सारे क्लॉज हमारे इंफॉर्मेटिव क्लॉज होते हैं जो कि नॉन ऑडिटेबल होते हैं, इनकी कोई भी ऑडिट नहीं होती है। जो हमारा फोर्थ क्लॉज है और फिफ्थ क्लॉज है, ये हमारा मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लॉज होते हैं, इनमें मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी की बातें होती हैं। जो हमारा सिक्स्थ क्लॉज है प्लानिंग, ये PDCA cycle में पी है प्लान। जो हमारा सेवंथ और एट्थ है वो हमारा डू में आता है। नाइन्थ जो हमारा क्लॉज है वो चेक में आता है। एट्थ टेंथ जो क्लॉज है वो हमारा एक्ट में आता है। अब इसको कैसे कहेंगे? प्लानिंग, ये तो दिख के ही लगता है कि प्लानिंग हमारा प्लान में आएगा। अब सेवंथ हमारा क्या है? सपोर्ट, एंड आठवां क्या है? ऑपरेशन। तो सपोर्ट और प्लानिंग के बाद क्या होगा? सपोर्ट होगा और ऑपरेशन होगा, ठीक है। तो हमारे किस में आ जाएंगे? डू में आ जाएंगे। जब सपोर्ट और ऑपरेशन हो जाएगा तो क्या हो जाएगा? जब कोई प्रोडक्ट हम बना देंगे तो उसका परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन होगा, तो किस में आएगा वो? चेक में आएगा। और जब परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन हो जाएगा, जब हम चेक कर लेंगे तो जो भी चेक करेंगे, जो उसमें इश्यूज निकलेगा, जो एक्शंस लेंगे, उसको हम क्या करेंगे, इंप्रूवमेंट करेंगे। तो इंप्रूवमेंट में क्या करेंगे, एक्ट करेंगे, तो एक्ट में आ जाएगा। तो दोस्तों आई थिंक कि आप लोगों को आज का सेशन मेरा बहुत ही अच्छा लगा होगा, ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। अब यदि आप लोगों को मेरा सेशन अच्छा लगा हो तो मेरे इस वीडियो को आप लाइक करें और चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इस वैल्यूएबल कंटेंट का अपने लाइफ में यूज़ कर सकें। और हाँ, मेरे अगले वीडियो में, अगले पार्ट्स में, पार्ट टू में मैं लेके आऊँगा जिसमें कि हम वन टू वन क्लॉज में क्लॉज की रिक्वायरमेंट्स को डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि clause one, clause two, clause three, clause four, clause five and six, seven, eight, nine, ten में क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं और क्या-क्या मैंडेटरी रिक्वायरमेंट्स हैं और अवेयरनेस ट्रेनिंग में कैसे-कैसे हमको उसको जानना चाहिए। और जब भी आप इंटरनल ऑडिटर का कोर्स करते हो तब आपको किन-किन रिक्वायरमेंट्स का ध्यान रखना और कैसे-कैसे ट्रेनिंग के लिए प्रिपेयर करना है। तो चलिए आज का ये पार्ट यहीं पे ख़त्म करता हूँ और अगले वीडियो में पार्ट टू में बात करेंगे वन बाई वन हर एक क्लॉज के बारे में। तो फिर से मैं आप लोगों को एक बार कहना चाहूँगा कि यदि आपने मेरे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लें और चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, यदि कोई भी इसमें इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है तो आपको मेरे कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं कि इम्प्रूवमेंट रिक्वायरमेंट है। Thank you.